Hello everyone, welcome back to current affair discussion. इस सेशन में हम फरवरी 2021 के हिमाचल प्रदेश के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। राउंड अबाउट फिफ्टी पेजेस की पीडीएफ होगी और डिटेल में सब कुछ कवर किया गया है। स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। फर्स्ट क्वेश्चन is, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रस्तुत एक रिपोर्ट के अनुसार बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 में हिमाचल प्रदेश का कुल स्कोर क्या है? तो टोटल स्कोर जो है हिमाचल प्रदेश का वो है 21। देखिए, जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उनके द्वारा बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 के अंतर्गत एक कंपेरेटिव इवैल्यूएशन बनाई गई और उसमें ये पता लगा कि हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, दिल्ली, पुडुचेरी और वेस्ट बंगाल, इन सभी स्टेट्स जो है ने अच्छा परफॉर्म किया है और ये टॉप परफॉर्मिंग स्टेट और यूटीज़ हैं। इसमें जो इनका टोटल स्कोर रहा है वो 21 रहा है आउट ऑफ 24। इसमें 12 की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को असेस किया गया। मौसम विभाग शिमला के अनुसार जनवरी 2021 में हिमाचल प्रदेश में कितनी प्रतिशत वर्षा कम हुई? तो 58% बारिश कम हुई है हिमाचल प्रदेश में जनवरी 2021 में, इतना ही आप याद रखिएगा। और ये सामान्य से अट्ठावन फीसदी कम थी। आधार कार्ड के अनुसार हिमाचल प्रदेश से 130 वर्ष की उम्रदराज महिला का नाम क्या है? तो इनका नाम है मनीषा देवी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। आप देख सकते हैं इमेज में ये है मनसा देवी। आधार कार्ड के अनुसार इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1890 है और अभी ये 130 वर्ष की हो चुकी हैं। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट की पपलाह विलेज की ये रहने वाली हैं। देखिए, इनका पता कैसे लगा? जब इलेक्शन टाइम था हिमाचल प्रदेश में फरवरी में, तो उस समय पता लगा, इनका आधार कार्ड जब चेक किया गया तो वहाँ पर पता लगा कि 1890 इनकी डेट ऑफ बर्थ है। तो इनके ऊपर इंक्वायरी भी की गई, जो डॉक्यूमेंट थे वो चेक किए गए, अच्छे से चेक किए गए और उन्हें सही भी पाया गया। निम्न में से किस पंचायत को Skoch order of the merit प्रमाण पत्र मिला है? यानी कि Skoch order of the merit certificate दिया गया है, कौन सी पंचायत है? ये है मुरहाग पंचायत। मुरहाग पंचायत वही पंचायत है जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अपनी पंचायत है। इसके अलावा मुरहाग पंचायत में मनरेगा के तहत मनरेगा पार्क भी बनाया गया है और टूरिज्म के लिए काफ़ी बड़ी अट्रैक्शन है, काफ़ी लोग वहाँ पे घूमने के लिए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील का दीदार करने के लिए स्थानीय प्रशासन से परमिट लेना होगा? यानी कि कौन सी ऐसी लेक है जिसमें कि फरवरी 2021 में वहाँ पर जाने के लिए परमिट लेना जरूरी था? तो वो है चंद्रताल लेक। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। देखिए, चंद्रताल लेक ये लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और चंद्रताल का मतलब है लेक ऑफ मून और इसे तिब्बतियन लैंग्वेज में सो चिगमा के नाम से भी जाना जाता है। और ये हमने डिस्कस किया कि लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और जिस पठार के ऊपर स्थित है उसका नाम है समुद्रा टापू प्लेट्यू, यानी कि समुद्रा टापू पठार। राजकीय दंत चिकित्सा महाविद्यालय शिमला के किस प्रोफेसर को राष्ट्रीय सम्मेलन में श्रेष्ठ वैज्ञानिक विवेचना पुरस्कार से सम्मानित किया गया, यानी कि बेस्ट साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन अवार्ड जिसे दिया गया नेशनल कॉन्फ्रेंस में, तो वो है doctor Shaili Fotedar. Option A correct answer है।
हिमाचल प्रदेश के किस निजी विश्वविद्यालय में छत्तीस हज़ार फर्जी डिग्रियों के घोटाले का मामला सामने आया है? तो अभी भी काफ़ी इंक्वायरी चली है, अभी अक्टूबर चल पड़ा है और अभी भी काफ़ी इंक्वायरी चली है जिन्होंने वहाँ से डिग्री की है। तो ये है मानव भारती यूनिवर्सिटी और ये सोलन में स्थित है। बात करें मानव भारती यूनिवर्सिटी की तो सोलन के नज़दीक एक जगह है जिसका नाम है कुमारहट्टी, वहाँ पे नज़दीकी गाँव है जिसका नाम है लाडो। तो वहाँ पर ये मानव भारती यूनिवर्सिटी स्थित है। वर्ष दो हज़ार आठ नौ के सेशन में इसकी स्थापना की गई थी और यूजीसी इनको अप्रूवल मिला था, लेकिन वहाँ पे काफ़ी फर्जियाँ डिग्री पाई गई, इसके लिए इनके ऊपर केस चला हुआ है। डाक विभाग की राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की जाएगी? तो ये धर्मशाला में आयोजित की जाएगी। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है इसका। हिमाचल प्रदेश महिला आयोग की अध्यक्ष डॉक्टर डेजी ठाकुर को कितने वर्ष का सेवा विस्तार दिया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी थ्री ईयर्स। तो हिमाचल प्रदेश की जो महिला आयोग की अध्यक्ष हैं उनका नाम है डॉक्टर डेजी ठाकुर, इनका नाम याद रखिएगा और इन्हें तीन वर्ष का विस्तार दे दिया गया है। हिमाचल प्रदेश सरकार कोचिंग के लिए कितने मेधावी छात्रों को एक एक लाख रुपए देगी? तो इसकी अनाउंसमेंट जो है बजट में भी की गई थी। तो टोटल हंड्रेड स्टूडेंट्स को एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे कोचिंग के लिए और इसकी अनाउंसमेंट मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बजट के दौरान भी की थी। सुपर हंड्रेड स्टूडेंट्स को सिलेक्ट किया जाएगा और उन्हें कोचिंग के लिए एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे और ये जो पैसे हैं इन्हें डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र के तहत इनके अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र किए जाएंगे और विद्यार्थी जो हैं खुद कोचिंग सेंटर को सिलेक्ट कर पाएंगे। किसानों को कृषि से संबंधित जानकारी और नई तकनीकों से अवगत कराने के लिए हिमाचल प्रदेश का कौन सा विश्वविद्यालय जल्द ही एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन शुरू करेगा? तो ये शुरू किया जाएगा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पालमपुर द्वारा। देखिए जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पालमपुर है वो हिमाचल प्रदेश में काफ़ी कार्य करती है, तो वो अब कम्युनिटी रेडियो स्टेशन शुरू करेंगे जिससे जो भी फार्मर्स हैं उन्हें एग्रीकल्चर रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है उससे अवेयरनेस दिलाई जाए और जो नई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उन्हें अवेयर किया जाए कि किस तरह की नई टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं। तो इसके लिए रेडियो स्टेशन जो है इस्टेब्लिश करेंगे मंडी डिस्ट्रिक्ट के सुंदरनगर में। इसके अलावा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पालमपुर द्वारा जो भी हमारे फार्मर्स हैं, मुख्य रूप से जो प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं उन्हें एग्रीकल्चर एम्बेसडर का नाम भी दिया गया। और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पालमपुर में एक फार्मर गैलरी भी शुरू की गई है और एक ई ऑफिस भी बनाया गया है जो कि पहली बार इस यूनिवर्सिटी में स्टैब्लिश किया गया और इसके वाइस चांसलर हैं डॉक्टर एच के चौधरी। गद्दी भेड़ के लिए एक प्रयोगशाला कहाँ स्थापित की जा रही है? यानी कि जो गड्डी गद्दी शीप है उसके लिए एक लेबोरेटरी कहाँ स्टैब्लिश की जा रही है? तो ये पालमपुर में इसकी स्थापना की जा रही है। स्नो ट्राउट का उत्पादन बढ़ाने के लिए एक नई परियोजना कहाँ चल रही है? यानी कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में स्नो ट्राउट की प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए परियोजनाएं अलग अलग चलाई जा रही हैं, तो कहाँ पे चलाई जा रही है? तो ये चलाई जा रही है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। हिमाचल प्रदेश में देश का पहला trout recirculatory aquaculture system unit कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये स्थापित किया जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है इसका, कुल्लू के पतली कूल में, और इसे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत इस्टेब्लिश किया जाएगा। देखिए ये जो रिसर्कुलेटरी एक्वाकल्चर सिस्टम है इसमें लिमिटेड वाटर का उपयोग किया जाता है और उसी में ही जो मछलियां हैं उनकी प्रोडक्शन की जाती हैं ताकि समर में जब पानी ना हो तो उस समय पानी का कम उपयोग किया जा सके।
इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में जनरल वाटर के लिए पाँच पॉन्ड इस्टेब्लिश किए जाएंगे और कोल्ड वाटर यानी ठंडे पानी के दस पॉन्ड इस्टेब्लिश किए जाएंगे। जनरल वाटर के ऊना, मंडी, कांगड़ा और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में इस्टेब्लिश किए जाएंगे और कोल्ड वाटर के किन्नौर, सिरमौर, शिमला, मंडी, चंबा और कुल्लू इन डिस्ट्रिक्ट्स में इस्टेब्लिश किए जाएंगे। और इससे जो हमारी एक्सपेक्टेड प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाएगी। चार मीट्रिक टन से लेकर दस मीट्रिक टन पर ईयर हमारी जो प्रोडक्शन है फिश की वो इंक्रीज हो जाएगी। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फिशेज़ हैं हिमाचल प्रदेश की, जैसे कोल्ड वाटर की है वो है रेनबो ट्राउट, और अगर जनरल वाटर की बात करें तो इसमें है पेंगस्विस, कॉमन क्रैप और तिलापिया, इन तीनों का नाम याद रखिएगा। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट फिश भी है जिसका नाम है गोल्डन महासीर और इसे हाल ही में देखा गया था हिमाचल प्रदेश की नदियों में। स्कूलों में ठोस कचरा प्रबंधन का विषय शुरू करने वाला हिमाचल प्रदेश का पहला जिला कौन बना है? तो ये बना है Lahaul Spiti. Very very important question. देखिए लाहौल स्पीति इस तरह के कार्य करने के लिए काफ़ी अग्रणी रहता है हिमाचल प्रदेश में, तो अब इन्होंने स्कूलों में ठोस कचरा प्रबंधन का विषय शुरू करने का निर्णय लिया है। इसके अलावा लाहौल स्पीति के केलोंग में ऑलरेडी लिक्विड वेस्ट को एज ए फर्टिलाइजर यूज़ किया जा रहा है ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उसे इंक्रीज किया जा सके। ठोस अपशिष्ट प्रबंधन यानी कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए लाहौल स्पीति प्रशासन ने किस आईआईटी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो लाहौल स्पीति प्रशासन ने आईआईटी दिल्ली के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं ताकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की जा सके लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट इज, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने राज्य के विभिन्न हिस्सों में उद्यान स्थापित करने के लिए वन विभाग के किस कार्यक्रम का उद्घाटन किया? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, स्वर्णिम वाटिका कार्यक्रम। देखिए स्वर्णिम वाटिका कार्यक्रम के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश की जो अठासठ विधानसभा क्षेत्र हैं उसमें अठासठ स्वर्णिम वाटिका बनाई जाएंगी और इससे होगा क्या, जो हिमाचल प्रदेश का वन क्षेत्र है वो भी इंक्रीज होगा, लोगों को आराम सुविधा भी प्रदान होगी और रमणीक स्थल भी डेवलप किए जा सकेंगे। वन विभाग द्वारा हिमाचल प्रदेश में चेरी ब्लॉसम के कितने पौधे लगाने जा लगाए जाने का प्रस्ताव रखा गया है? तो टोटल 800 जो है चेरी ब्लॉसम के पौधे लगाए ब्लॉसम के पौधे लगाए जाएंगे हिमाचल प्रदेश में। और इसके लिए जो पहला पौधा है वो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शिमला के नज़दीक एक करेरू वन भूमि है वहाँ पर चेरी ब्लॉसम जिसे पाजा के नाम से भी जाना जाता है उसका पौधा लगाया। और Himachal Pradesh golden jubilee celebrate कर रहा है, इसलिए नए नए कार्यक्रम किए जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश ने जनवरी 2021 में राजस्व प्राप्तियों में कितनी प्रतिशत वृद्धि दर्ज की है? तो टोटल 38% जो है इंक्रीज हुआ है हिमाचल प्रदेश की रेवेन्यू रिसिप्ट यानी कि राजस्व प्राप्तियों में। इसमें जो टोटल हमारी रेवेन्यू रिसिप्ट्स हैं इनको याद रखिएगा, जनवरी 2021 में सात सौ उनासी करोड़ रुपए इस बार हमारी इंक्रीज हुई और पिछली बार जो थी वो पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए थी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री द्वारा आयोजित किस वेबिनार की अध्यक्षता की? तो इस वेबिनार का नाम याद रखिएगा, इसका नाम है changing landscape of Indian pharma sector और इसे शिमला में आयोजित किया गया था। और ये भी याद रखिए इसे कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री द्वारा आयोजित किया गया था।
एशिया का सबसे बड़ा फार्मा हब कहाँ स्थित है? तो ये है बद्दी में स्थित। याद रखिएगा, एशिया का जो सबसे बड़ा फार्मा हब है वो बद्दी में स्थित है। स्वर्णिम हिमाचल हिमाचल रथ यात्रा के दौरान हिमाचल प्रदेश में किस वाद विवाद कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इतिहास पे चर्चा। देखिए, हिमाचल प्रदेश की गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करने के लिए स्वर्णिम रथ यात्रा का आयोजन किया जाएगा, लेकिन अभी तक किया नहीं गया है कोविड की वजह से। तो इसमें एक वाद विवाद यानी कि डिबेट इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाएगा जिसका नाम रखा गया है इतिहास पे चर्चा। केंद्र सरकार की 40 करोड़ की वित्तीय सहायता से हिमाचल प्रदेश में प्लास्टिक पैकिंग पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा नालागढ़ में। तो नालागढ़ में केंद्र सरकार की 40 करोड़ की वित्तीय मदद से हिमाचल प्रदेश में प्लास्टिक पार्क इस्टेब्लिश किया जाएगा और इसके लिए 100 एकड़ जमीन भी चिन्हित की गई है नालागढ़ में। यहाँ पर प्लास्टिक की बोतलें, प्लास्टिक और फार्म उद्योग में जो पैकिंग सामग्री उपयोग होती है उस तरह की जरूरतों की सारी चीज़ों को बनाया जाएगा। हिमाचल प्रदेश सरकार किस नदी पर एक चादर ट्रैक की योजना बना रही है? देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और इससे टूरिज्म भी काफ़ी जनरेट होगा और प्रमोट होगा। तो चादर ट्रैक जो है हिमाचल प्रदेश में चंद्रा रिवर पर बनाए जाने का प्रस्ताव रखा गया है और इसके ऊपर कार्य भी किए जा रहे हैं। देखिए, आप देख सकते हैं सर्दियों में इस तरह से जम जाती है जो हमारी चंद्रा रिवर है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। तो जो अटल टनल है उसका जो उत्तरी छोर है यानी कि नॉर्थ पोर्टल है, वहाँ से सीसू की नर्सरी तक लगभग पाँच किलोमीटर तक का ये चादर ट्रैक बनाया जाएगा और इससे जो एडवेंचरस टूरिज्म है वो भी इंक्रीज होगा। यहाँ देखिए मैप में ये हमारा कुल्लू डिस्ट्रिक्ट है, ये लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट है और ये है अटल रोहतांग टनल और ये इसका नॉर्थ पोर्टल है इस तरफ और ये है चंद्रा नदी। तो चंद्रा नदी से लेके सिसु तक का जो पाँच किलोमीटर का ट्रैक है वो तैयार किया जाएगा चंद्रा नदी पर चादर ट्रैक और ये सर्दियों में तैयार किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश सरकार चिनाब नदी से कितनी बिजली बनाने की योजना बना रही है? तो हिमाचल प्रदेश में चिनाब नदी पर अभी कम ही प्रोजेक्ट बने हैं, बड़े कोई प्रोजेक्ट नहीं बने हैं। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ये निर्णय लिया है कि 2500 मेगावाट का दोहन किया जाएगा चंद्रा नदी के पानी से और इसके लिए पहले चरण में 1600 मेगावाट के छः प्रोजेक्ट आवंटित कर दिए गए हैं। इसमें सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड, एनएचपीसी, एचपीसीएल और एनटीपीसी इस तरह की कंपनीज को प्रोजेक्ट दिए गए हैं। सैनिक स्कूल सुजानपुर में लड़कियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित रखी गई हैं जहां पहली बार लड़कियों को प्रवेश दिया गया? तो टोटल टेन परसेंट रिजर्वेशन रखी गई है लड़कियों के लिए सैनिक स्कूल सुजानपुर में। देखिए, पहली बार ऐसा हुआ है कि सैनिक स्कूल में लड़कियों को एडमिशन दी जाएगी और दस फीसदी छात्राओं को यहाँ पर एडमिशन दी जाएगी। इसके लिए इनकी इतनी सीटें जो है आवंटित की गई हैं और छात्राओं को सिक्स्थ क्लास से दाखिला मिलेगा यहाँ पर। हिमाचल प्रदेश में प्राकृतिक जल संसाधनों का नवीनीकरण केंद्र सरकार की किस परियोजना के तहत किया जाएगा? तो कौन सी परियोजना है जो जितने भी हमारे प्राकृतिक जल संसाधन हैं जैसे नाले वगैरह, झरने वगैरह, तो उनका जो हमारा नवीनीकरण है किस योजना के तहत किया जाएगा? तो वो किया जाएगा renovation of old water body project.
पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कितनी महिलाएं एनीमिया से पीड़ित हैं? टोटल 53.5% महिलाएं ऐसी हैं हिमाचल प्रदेश की जो कि एनीमिया से पीड़ित हैं और ये बताया गया कि इस रिपोर्ट में फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट में। तो याद रखिएगा 53.5% महिलाएं ऐसी हैं हिमाचल प्रदेश में इस रिपोर्ट के अनुसार जो कि एनीमिया से पीड़ित हैं। देश भर में 53.1% है, तो ये जो राष्ट्रीय आंकड़ा है उससे 0.4% हिमाचल प्रदेश का ज़्यादा है। बात करें हॉस्पिटल की डिलीवरी की, यानी कि संस्थागत प्रसव की, तो हिमाचल प्रदेश 76.4% जो हॉस्पिटल में डिलीवरी करवाता है और देश का जो औसत है वो है 78.9%, यानी कि जो हिमाचल प्रदेश है वो 2.5% कम है हमारे देश की एवरेज से। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में दस हज़ार लोगों की आबादी पर एक अस्पताल है, 200 लोग की आबादी पर उन्हें ऑपरेट करने के लिए एक नर्स है, 700 पर एक फार्मासिस्ट, 2200 लोगों का उपचार करने के लिए एक डॉक्टर है। बात करें स्वास्थ्य पर प्रति व्यक्ति आय खर्च, तो हिमाचल प्रदेश में प्रति व्यक्ति पर स्वास्थ्य के लिए तीन हज़ार चौहत्तर रुपये खर्च हो रहे हैं और इसके अलावा देश के सभी राज्यों में बारह सौ अठारह रुपये खर्च हो रहे हैं। और जो हिमाचल प्रदेश का कुल सालाना बजट है स्वास्थ्य के लिए 6.5% रहता है, जबकि देश का जो औसत है वो 5.2% है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है वो 19 है, मतलब 1000 बच्चों पर 19 बच्चों की मौत होती है, जबकि देश में 32 है। और हिमाचल प्रदेश में 53.7% बच्चे ऐसे हैं जो कि एनीमिया से पीड़ित हैं और देश में 58.6%। और हिमाचल प्रदेश में 21.2% बच्चे ऐसे हैं जो कि वजन कम वजन के पैदा होते हैं और देश में 35.8% बच्चे ऐसे हैं जो कि कम वजन के पैदा होते हैं। और ये सारी की सारी बताया गया फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट में। हिमाचल प्रदेश पुलिस किस केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस की ई बीट पुस्तक प्रणाली को अपनाएगी? तो ये अपनाएगी चंडीगढ़ पुलिस की ई बीट प्रणाली को। देखिए पहले क्या होता था, जो भी सारा का सारा रिकॉर्ड था वो नोटबुक और रजिस्टर में एंटर किया जाता था पुलिस के द्वारा, लेकिन अब चंडीगढ़ पुलिस द्वारा जो है ई बीट बुक सिस्टम लॉन्च किया गया है, जिसके अंतर्गत एक सेंट्रलाइज्ड स्मार्ट सेल सिस्टम बनाया गया है और जो भी पुलिस कांस्टेबल हैं उन्हें स्मार्ट सेल दिए गए हैं, स्मार्ट सेल फोन दिए गए हैं, उसमें वो सारा का सारा रिकॉर्ड रखेंगे। अब हिमाचल प्रदेश भी इस सिस्टम को इंप्लीमेंट करेगा हिमाचल प्रदेश में। याद रखिएगा चंडीगढ़ की तर्ज पर ही हिमाचल प्रदेश में इस्टेब्लिश किया जाएगा। इसके लिए हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा ई साथी ऐप जो है इसे लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश से पहले दमन एंड दीव, अंडमान एंड निकोबार और दिल्ली पुलिस भी इस सिस्टम को अपना चुकी है। और सितंबर 2019 में चंडीगढ़ में पूरे भारत में पहली बार जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उनके द्वारा इस ई बीट बुक सिस्टम को लॉन्च किया गया था। पंद्रहवें वित्त आयोग ने हिमाचल प्रदेश सरकार को अगले पाँच वर्षों के लिए कितना अनुदान दिया है? तो टोटल दिया है इक्यासी हज़ार नौ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए। देखिए फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन कौन है हमारे? एन के सिंह, इनका नाम याद रखिएगा। तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने इक्यासी हज़ार नौ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए दिए हैं अगले पाँच वर्षों को हिमाचल प्रदेश को, यानी कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर वित्तीय वर्ष दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक।
इसके अलावा कुछ और ग्रांट्स भी दी गई हैं, जैसे कि स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट कितनी दी गई है, 1420 करोड़ रुपए। और नागचला में जो मंडी डिस्ट्रिक्ट के नागचला में जो एयरपोर्ट बनाया जाएगा उसकी कंस्ट्रक्शन के लिए 1000 करोड़ रुपए, गग्गल एयरपोर्ट को अपग्रेड करने के लिए 400 करोड़ रुपए और ज्वालामुखी टेम्पल में डेवलपमेंट करने के लिए 20 करोड़ रुपए। ये सब कुछ दिया गया हमारी जो फाइनेंस कमीशन है उनके द्वारा। लद्दाख के किस सामाजिक कार्यकर्ता को जांस्कर घाटी को दारचा से जोड़ने के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए लद्दाख में जांस्कर वैली है, उसको दारचा से जोड़ा गया, दारचा है लाहौल स्पीति में, तो एक सामाजिक कार्यकर्ता है उन्हें अवार्ड दिया गया और ये दिया गया उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। तो किन्हें दिया गया? तो ये दिया गया सुलत्रिम चौंजोर को। आप देख सकते हैं इमेज में ये है सुलत्रिम चौंजोर। तो लद्दाख के जांस्कर वैली में एक विलेज है जिसका नाम है करग्याक। करग्याक से लेके लाहौल स्पीति का जो दारचा विलेज है वहाँ तक रोड कंस्ट्रक्ट किया गया और 38 किलोमीटर का ये स्ट्रेस था और इसे बाया शिंकुला बनाया गया इनके द्वारा, और इन्होंने अपनी जेब से लगभग सत्तावन लाख रुपए खर्च किए इसके लिए, और इसके लिए इन्हें पद्मश्री सम्मानित भी किया गया। देश में मोटापे के मामले में हिमाचल प्रदेश की स्थिति क्या है, मतलब हिमाचल प्रदेश का रैंक क्या है देश में ओबेसिटी यानी कि मोटापे के मामले में? तो हिमाचल प्रदेश जो है सिक्स्थ प्लेस पर है पूरे देश में। अखिल भारतीय आईसीएमआर इंडिया डायबिटीज़ अध्ययन के अनुसार, यानी कि जो ऑल इंडिया आईसीएमआर की इंडियन डायबिटीज़ की स्टडी है उसके अनुसार पिछले एक दशक में हिमाचल प्रदेश में मधुमेह का प्रचलन किया है, यानी कि जो डायबिटीज़ है कितने परसेंट लोगों को हो रही है, तो 11.5% लोगों को हिमाचल प्रदेश में डायबिटीज़ हो रही है, मधुमेह हो रही है। और इसके लिए जो pan India ICMR India diabetes study जो है उनतीस स्टेट और दो यूनियन टेरिटरीज में कंडक्ट की गई और इसमें हिमाचल प्रदेश का सिक्स्थ प्लेस है। बात करें कुछ आंकड़ों के बारे में तो जो नेशनल एवरेज है वो टेन परसेंट है और हिमाचल प्रदेश में इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। इसमें मेल्स में इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट है और नेशनल देखा जाए तो नेशनल ज़्यादा है। इसके अलावा जो फीमेल्स है उसमें इलेवन पॉइंट फोर परसेंट है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश का जो रूरल एरिया है तो हिमाचल प्रदेश के रूरल एरिया में डायबिटीज़ जो है इलेवन पॉइंट टू परसेंट है, लेकिन हमारी कंट्री के रूरल एरिया में है seven point eight zero percent. Nature conservation foundation के कैमरा आधारित प्रोजेक्ट के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कितने अनुमानित हिम तेंदुए हैं? तो टोटल 73 हिम तेंदुए हैं ये, और ये प्रोजेक्ट चलाया गया नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन द्वारा। तो उनके द्वारा पता लगाया गया, कुछ जगह पर कैमरे एस्टेब्लिश किए गए थे और वहाँ से पता लगा कि हिमाचल प्रदेश में जो है 73 हिम तेंदुए हैं, यानी कि स्नो लेपर्ड हैं। तो याद रखिएगा तीन वर्ष तक ये प्रोजेक्ट चला और इसे नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन द्वारा चलाया गया। इसके अलावा इन्होंने स्टेट वाइल्ड लाइफ विंग और snow leopard population assessment of India protocol के अंतर्गत कार्य किया। इसमें जो इनका जो पर्टिकुलर एरिया है वो भी पता लगा, जैसे कि हिमाचल प्रदेश में जो ट्रांस हिमालयन रीजन है, यानी कि स्पीति वैली, पिन वैली और अपर किन्नौर जो एरिया है वहाँ पर हाई डेंसिटी है इनकी। तो total 44 snow leopard directly detect किए गए, जिसमें से कि 32 जो है इसी रीजन में डिटेक्ट किए गए थे। इसके अलावा अदर साइट्स भी पता लगी, जैसे कि लाहौल की चंद्रा भागा और मियार एरिया, चंबा का भरमौर और किन्नौर का बसपा और कुल्लू में भी स्नो लेपर्ड को देखा गया। इसके अलावा जो इनका प्रे एरिया है और जो इनकी प्रो लोकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड है और मुख्य रूप से जो इनका प्रे है वो है ब्लू शीप और ईबेक्स। आप देख सकते हैं इमेज में ये है ब्लू शीप और ईबेक्स, और इनकी जो प्रे डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा है स्पीति, पिन और अपर किन्नौर के एरिया में। इन सभी को याद रखिएगा।
किस वर्ष में हिम तेंदुए को हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु घोषित किया गया था? तो कौन से वर्ष किया गया था? ये किया गया था वर्ष 2007 में। वर्ष 2007 में third state wild life board की मीटिंग हुई थी, तो उसमें पहले जो था वो मस्कडियर था, तो उस समय 2007 में स्नो लेपर्ड को हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल बना दिया गया और इसका जो आईयूसीएन का रेड लिस्ट में वनरेबल कैटेगरी में इसे रखा गया है और इसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा उंसिया। हिमाचल प्रदेश किस वर्ष तक क्षय रोग मुक्त हो जाएगा? तो वर्ष 2023 तक हिमाचल प्रदेश जो है वो क्षय रोग मुक्त हो जाएगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश ने तो रखा है 2023 तक कि हिमाचल प्रदेश को ट्यूबरक्लोसिस फ्री कर दिया जाएगा और जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है, भारत सरकार ने 2025 लक्ष्य रखा है और पूरे वर्ल्ड को 2050 तक टीबी फ्री, फ्री यानी कि ट्यूबरक्लोसिस से फ्री कर दिया जाएगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में हमीरपुर में पहली बार वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में टीबी कंट्रोल प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया गया था। उसके बाद कांगड़ा और मंडी डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर भी इसे इम्प्लीमेंट किया गया। ब्रिटिश राज के दौरान टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस से पीड़ित सैनिकों को इलाज के लिए किस अस्पताल में भेजा जाता था? तो इन्हें भेजा जाता था टीबी सैनिटोरियम धर्मपुर, जो कि सोलन डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। देखिए, उस समय असेसिबिलिटी देखी जाती थी कि कहाँ पर कितनी असेसिबिलिटी है, रेल की भी और रोड की भी, तो उस समय धर्मपुर को सिलेक्ट किया गया था और वहाँ पर टीबी सैनिटोरियम बनाया गया था। इसके अलावा ऐसा भी माना जाता है जो कि पाइन ट्रीज़ हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं, चीड़ के वृक्ष काफ़ी अच्छे होते हैं, जिन्हें जिन्हें भी ट्यूबरक्लोसिस हुआ होता है, तो इसीलिए टीबी सैनिटोरियम धर्मपुर में बनाया गया। पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट के अनुसार हिमाचल प्रदेश में सरकारी नौकरियों में कितनी कमी आई है? तो 0.8% कमी आई है हिमाचल प्रदेश में सरकारी नौकरियों में और ये रिपोर्ट जारी की गई फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा। वर्ष 2001 में 4.5% गवर्नमेंट जॉब्स थी हिमाचल प्रदेश में और अब हो चुकी है 3.7%। देखिए, देखने में आंकड़ा छोटा लगता है लेकिन ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। हिमाचल प्रदेश में चमूर्थी घोड़ा प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? यानी कि जो चमूर्थी हॉर्स ब्रीडिंग सेंटर है वो कहाँ स्थित है? वो है लरी में स्थित। देखिए, आप देख सकते हैं इमेज में, ये इसे बोलते हैं चमूर्थी हॉर्स। चमूर्थी हॉर्स इसे sheep of the cold desert भी कहा जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रजाति है हिमाचल प्रदेश के लिए। मुख्य रूप से कुल्लू, लाहौल स्पीति और किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ये पाया जाता है और इसके लिए जो हॉर्स ब्रीडिंग फार्म है वो वर्ष 2002 में स्पीति के लरी में इस्टेब्लिश किया गया। अभी जो है इनकी पॉपुलेशन बढ़ चुकी है, लगभग 4000 तक पहुंच चुके हैं और अब इनका जो कंजर्वेशन स्टेटस है वो नॉट एट रिस्क पर है। राष्ट्रीय बाल गणित अकादमी नई दिल्ली के राष्ट्रीय सचिव के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए संजीव कुमार। ये है संजीव कुमार और नेशनल सेक्रेटरी बनाया गया है इन्हें नेशनल चिल्ड्रन मैथ अकेडमी का। इसके अलावा शिमला के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला बसंतपुर के जो प्रधानाचार्य हैं ओम प्रकाश काश्यप, उन्हें नेशनल चिल्ड्रन मैथ अकादमी का प्रदेश निदेशक यानी कि जो स्टेट डायरेक्टर हैं उसे बनाया गया है। पैराग्लाइडिंग के लिए राष्ट्रीय भारतीय एक्यूरेसी कप अप्रैल 2021 में किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? तो जो नेशनल इंडियन एक्यूरेसी कप है पैराग्लाइडिंग के लिए इसे बीड़ बिलिंग में आयोजित किया जाएगा। बीड़ बिलिंग कहाँ है? ये कांगड़ा में है और लगभग 100 से अधिक पायलट इसमें हिस्सा लेंगे। हिमाचल प्रदेश में कितनी नई जेलें बनाए बनेंगी? तो हिमाचल प्रदेश में टोटल कितनी नई जेलें बनेंगी? टोटल 5 बनेंगी और कहाँ कहाँ पर? मंडी, कुल्लू, रामपुर, किन्नौर और नालागढ़। इसके अलावा हरियाणा की तर्ज पर हिमाचल प्रदेश की जेलों में भी हर्बल फार्मिंग पर जोर दिया जाएगा।
हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस जिले में एक सामान्य इंजीनियरिंग क्लस्टर स्थापित करने का निर्णय लिया है? यानी कि जनरल इंजीनियरिंग क्लस्टर कहाँ बनाया जाएगा हिमाचल प्रदेश में? तो ये बनाया जाएगा ऊना डिस्ट्रिक्ट में। इसमें जो भी हमारे इंजीनियरिंग प्रोडक्ट हैं वो तैयार किए जाएंगे और अगर एग्जैक्ट प्लेस पूछा जाए तो ऊना के ताहीवाल में इसे बनाया जाएगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जुलाई में अखिल भारतीय आदिवासी युवा महोत्सव आयोजित किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा लाहौल स्पीति में। तो लगभग 10 दिन तक ये आयोजित किया जाएगा और यह है all India tribal youth festival, याद रखिएगा। और केंद्र सरकार ने इसके लिए ढाई करोड़ का बजट भी मंजूर किया था। गायत्री पुरस्कार हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? तो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है गायत्री पुरस्कार। देखिए सिरमौर जिले में एक जगह है जिसका नाम है ददाहू, तो वहाँ पर रेणुका जी तीर्थ माता का मंदिर है, तो वहाँ पर ही गायत्री माता का मंदिर भी है और ये गायत्री पुरस्कार दिया जाता है। याद रखिएगा वर्ष 2020 में 8 लोगों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। स्वर्गीय सुजान सिंह पठानिया का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था पाकिस्तान के लाहौर में। इनका नाम याद रखिएगा क्योंकि इनका निधन हुआ फरवरी में। तो लेट सुजान सिंह पठानिया, इनकी विधानसभा क्षेत्र था फतेहपुर और वर्ष अठहत्तर अठहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इनका जन्म 22 सितंबर 1943 को पाकिस्तान के लाहौर में हुआ था और भारत पाकिस्तान का जब बंटवारा हुआ था तो इनका परिवार भारत में आया था और बीए करने के बाद ये रेंज ऑफिसर में चयनित हुए थे हिमाचल प्रदेश में। वर्ष 1977 में जनता पार्टी से ज्वाली से इन्होंने ये विधायक बने थे। 1980 में कांग्रेस में शामिल हुए। 1990 में कांग्रेस के टिकट पर जीतकर विधानसभा पहुंचे। तीसरी बार ये जब जीते उन्नीस सौ तिरानवे में तो कृषि मंत्री बने। चौथी बार 2003 में जीते तो परिवहन मंत्री बने और 2009 के उपचुनाव में पांचवी बार विधायक बने और 2012 से 17 तक इन्होंने लगातार जीता। 2009, 12 और 17 तो चुनाव जीतकर पांच बार ये तीन बार ये जीते और इन्होंने हैट्रिक लगाई और ये 7 बार फतेहपुर विधानसभा के विधायक बने और इन्होंने ये रिकॉर्ड इस्टेब्लिश किया। 2012 से 17 तक ये हिमाचल प्रदेश के ऊर्जा मंत्री रहे थे। और याद रखिएगा जो अभी बाई इलेक्शन होंगे तो अब इनकी सीट के लिए भी बाई पोल होंगे हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश के छठवें राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो कौन है? सतपाल सिंह सत्ती। आप देख सकते हैं इमेज में ये सतपाल सिंह सत्ती हैं। सिक्स स्टेट फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष हैं ये। और 2017 का जो असेंबली इलेक्शन हुआ था तो ये हार हार गए थे और ये किससे हारे थे? सतपाल रेजदा, जो कि कांग्रेस के एमएलए हैं। और जो फिफ्थ फाइनेंस कमीशन था हिमाचल प्रदेश का स्टेट का, तो उसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? कुलदीप कुमार, जो कि फॉर्मर कांग्रेस प्रेसिडेंट थे ऊना से। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जुकारू मेला लगता है? तो कहाँ लगता है? ये लगता है चंबा में। चंबा डिस्ट्रिक्ट के पांगी घाटी में लगता है जुकारू मेला। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल ने हिमाचल संस्कृत अकादमी के पूर्व सचिव डॉक्टर मस्तराम शर्मा द्वारा लिखित किस पुस्तक का विमोचन किया? तो इन्होंने किया अथर्ववेदा। याद रखिएगा इस बुक का नाम अथर्ववेदा। तो पूर्व सचिव थे डॉक्टर मस्तराम शर्मा हिमाचल संस्कृत अकादमी के, तो उनकी पुस्तक का विमोचन किया।
हिमुडा के अध्यक्ष कौन है, यानी कि हिमुडा के सॉरी हिमुडा के उपाध्यक्ष कौन है, वाइस चेयरमैन तो कौन है, ये है प्रवीण शर्मा। आप देख सकते हैं इमेज में। इसमें याद रखिएगा कि जो हिमुडा है उसकी फुल फॉर्म है Himachal Pradesh housing and urban development authority और वर्ष 2004 में इसकी स्थापना की गई थी। हॉकी टीम इंडिया के कोच का क्या नाम है जिन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये पिछले वर्ष का क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए एडअप किया गया। इनका नाम है रोमेश पठानिया। इन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया था और ये हमीरपुर के रहने वाले हैं। मंडी रियासत के अंतिम शासक कौन थे जिनके बेटे अशोक पाल सेन का हाल ही में निधन हो गया? तो फरवरी 2021 में इनका निधन हुआ था और इनका इनका नाम था अशोक पाल सेन और इन जो मंडी राजा रियासत के अंतिम शासक थे उनके ये पुत्र थे। तो इनका नाम क्या था? इनका नाम था जोगिंदर पाल सेन। तो जोगिंदर पाल सेन के पुत्र थे अशोक पाल सेन, उनका इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। और जो राजा राजा रिद्धि सेन थे वो दसवें किंग थे मंडी स्टेट के, तो उन्होंने मंडी टाउन को शिवनगरी बनाया था, ये भी याद रखिएगा। किशाऊ बांध परियोजना किस नदी पर बनाई जाएगी? जो किशाऊ बांध राष्ट्रीय परियोजना है उसे बनाया जाएगा टोंस नदी के ऊपर। यहाँ पर देखिए आप मैप में, ये हमारा शिमला डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पर है सिरमौर, ये है पब्बर नदी और ये है टोंस नदी। तो टोंस नदी में हिमाचल और उत्तराखंड का जो बॉर्डर है वहाँ पर बनाई जाएगी किशाऊ बांध परियोजना। देखिए जो किशाऊ बांध परियोजना है ये राष्ट्रीय परियोजना है और 660 मेगावाट की परियोजना लगाई जाएगी। हिमाचल और उत्तराखंड की सीमा पर बहने वाली टोंस नदी पर इसे बनाया जाएगा और इसे 2008 में राष्ट्रीय महत्व की परियोजना घोषित किया गया था। बांध की ऊंचाई 236 मीटर रखी जाएगी और 660 मेगावाट यहाँ पर बिजली तैयार की जाएगी। हिमाचल प्रदेश के किन दो जिलों के लोग किशाऊ बांध परियोजना से प्रभावित होंगे? तो कौन से दो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ के लोग प्रभावित होंगे, उन्हें विस्थापित किया जाएगा, जैसे भाखड़ा बांध के टाइम पे किया गया, गोविंद सागर लेक के टाइम पे किया गया। तो शिमला और सिरमौर यहाँ के लोग प्रभावित होंगे इससे। तो किशाऊ बांध परियोजना जो है ये 2950 हेक्टेयर क्षेत्र में फैलेगी और इसमें हिमाचल प्रदेश का एक हज़ार चार सौ अठानवे हेक्टेयर क्षेत्र आएगा, उत्तराखंड का एक हज़ार चार सौ बावन हेक्टेयर क्षेत्र। और बांध में हिमाचल प्रदेश के आठ गांव डूबेंगे, जिसमें छः सिरमौर के और दो शिमला के, और उस इसमें उत्तराखंड के नौ गांव आएंगे। टोटल जो है चौदह उपगांव विस्थापित किए जाएंगे इसमें हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के। देखिए जो उत्तराखंड में टोंस नदी को तमसा नदी माना कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि यह नदी जो है शापित है। यमुना जी ने इसे, इस, इसे शाप दिया था कि इसके पानी का इस्तेमाल कहीं भी नहीं होगा और इसीलिए जो टोंस नदी है इसे तमसा नदी के नाम से भी जाना जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने एफसीए और एफआरए के तहत हिमाचल प्रदेश की कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो 605 प्रोजेक्ट ऐसे हैं हिमाचल प्रदेश के जिसे सुप्रीम कोर्ट ने एफसीए और एफआरए के अंतर्गत मंजूरी दी है। एफसीए की फुल फॉर्म है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, 1890 का ये एक्ट है और एफआरए की फुल फॉर्म है recognition of forest rights act 2006। इसे scheduled tribes and other traditional forest dwellers act भी कहते हैं। तो इसके अंतर्गत हिमाचल प्रदेश के 605 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनकी अप्रूवल दिया गया है सुप्रीम कोर्ट द्वारा।
इसके अलावा मेन मेन प्रोजेक्ट है उनको ध्यान रखिएगा, जैसे कि तो एक हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ का जो है green corridor national highway Sirmaur है, उसे अप्रूवल दे दिया गया है। और दो लेन का नेशनल हाईवे बनाया जाएगा धर्मशाला का, उसे भी अप्रूवल दिया गया है। और धौला सिद्ध हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट उसे उसके लिए भी F C F R A से अप्रूवल दिया गया सुप्रीम कोर्ट द्वारा। और शिवधाम प्रोजेक्ट जो कि टूरिज्म डिपार्टमेंट मंडी के द्वारा बनाया जाएगा, उसे भी कोर्ट द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है। केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित योजना पढ़ना लिखना अभियान हिमाचल प्रदेश के कितने जिलों में शुरू होगा? तो हिमाचल प्रदेश में पढ़ना लिखना अभियान जो है केंद्र सरकार द्वारा ये वित्त पोषित है, तो ये छः जिलों में शुरू होगा। और छः जिले कौन कौन से हैं? चंबा, किन्नौर, कुल्लू, लाहौल स्पीति, मंडी और सिरमौर। याद रखिएगा पढ़ना लिखना अभियान इसका नाम है, छः जिलों में शुरू किया जाएगा और प्रौढ़ शिक्षा की तर्ज पर इस अभियान को शुरू किया गया है। इसमें जो फंडिंग की जाएगी वो नाइन्टी रेशो टेन के अनुपात में की जाएगी, यानी कि नब्बे प्रतिशत पैसे जो है केंद्र सरकार द्वारा दिए जाएंगे और दस प्रतिशत पैसे जो है भारत हिमाचल प्रदेश सरकार वहन करेगी। और इस अभियान में पंद्रह से अस्सी वर्ष तक के लोगों को सभी को कवर किया जाएगा। भारत सरकार के पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय का क्षेत्रीय कार्यालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर खोला गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये खोला गया है शिमला में। देखिए कुछ प्रोजेक्ट की जो है वन भूमि के लिए अप्रूवल लेना, लेना पड़ता था, तो उसके लिए जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो देहरादून भेजनी पड़ती थी। तो इसके लिए अब पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय का जो क्षेत्रीय कार्यालय है हिमाचल प्रदेश के शिमला में खोला गया और ये खोला गया था एक अक्टूबर दो हज़ार बीस को। देखिए पुराना क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए एडअप किया गया। हिमाचल प्रदेश के कृषि विभाग ने किस वर्ष तक छियानवे हज़ार आठ सौ पचपन क्विंटल गेहूं बीज उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो ये रखा है दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो वित्तीय वर्ष है उसमें छियानवे हज़ार आठ सौ पचपन क्विंटल गेहूं के बीज का उत्पादन का लक्ष्य रखा है। जो बीज हैं हिमाचल प्रदेश में दूसरी राज्यों से मंगवाने पड़ते थे और लगभग एक लाख लाख आठ हज़ार क्विंटल सीड की डिमांड है फार्मर्स द्वारा। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने लक्ष्य रखा है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो वित्तीय वर्ष है उसमें छियानवे हज़ार आठ सौ पचपन क्विंटल सीड प्रोड्यूस किया जाएगा हिमाचल प्रदेश में। निम्नलिखित में से कौन सा जिला हिमाचल प्रदेश में अदरक का प्रमुख उत्पादक है? तो प्रमुख उत्पादक कौन है अदरक का? तो वो है सिरमौर। हिमाचल प्रदेश के किस जिले को लहसुन का हब भी कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है सिरमौर को। हाल ही में हिमाचल प्रदेश में दो स्थलों पर कौन से धातु के भंडार पाए गए हैं? तो ये पाए गए हैं यूरेनियम के। देखिए हिमाचल प्रदेश की दो जगह ऐसी हैं जहां पर यूरेनियम यूरेनियम के स्मॉल डिपॉजिट्स पाए गए हैं। तो एक है शिमला का काशा कलादी और एक है मंडी का तिलेली। तो शिमला के काशा कलादी में ऐसा पाया गया है कि 200 टन का यूरेनियम ट्राई यूरेनियम ऑक्टोक्साइड होगा, जिससे कि 170 टन का यूरेनियम प्रोड्यूस किया जा सकेगा। और मंडी के तिलेली में 220 टन का ट्राई यूरेनियम ऑक्टोक्साइड होगा, जिससे कि एक सौ छियासी टन का यूरेनियम प्रोड्यूस किया जा सकेगा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा यूरेनियम के भंडार पाए गए हैं ऊना डिस्ट्रिक्ट के राजपुरा में, इसको भी याद रखिएगा। और हम हमीरपुर के लमरेरा विलेज में भी कुछ कुछ यूरेनियम के डिपॉजिट पाए गए।
देश के उन 11 राज्यों में से हिमाचल प्रदेश की स्थिति क्या है जहां यूरेनियम का पता लगाया गया है, यानी कि हिमाचल प्रदेश का रैंक क्या है इन 11 स्टेट्स में जहां पर कि यूरेनियम के हमारे भंडार मिले हैं। तो हिमाचल प्रदेश का रैंक है टेंथ। तो हिमाचल प्रदेश दसवें स्थान पर है पूरे भारत में उन राज्यों में जहां पर कि यूरेनियम के डिपॉजिट मिले हैं। नंबर वन पर है आंध्र प्रदेश, नंबर सेकंड पर है झारखंड, नंबर थ्री पर है मेघालय। आंध्र प्रदेश यहाँ पर लगभग एक लाख पचानवे हज़ार सात सौ इक्यावन टन का जो है यूरेनियम प्रोड्यूस किया जाता है और अदर स्टेट्स में, अदर राज्यों में तीन लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ बासठ टन प्रोड्यूस किया जाता है यूरेनियम। और यूरेनियम का जो एटॉमिक नंबर है याद रखिएगा वो है 92। अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में सबसे कम उम्र की जिला परिषद अध्यक्ष कौन बनी है? तो कौन बनी है? इनका नाम है मुस्कान और ये बिलासपुर की जिला परिषद की अध्यक्ष बनी है। नाम याद रखिएगा, मुस्कान इनका नाम है और सबसे कम उम्र की है ये। हिमाचल प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी और पर्यावरण परिषद द्वारा कितने छात्रों को युवा विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो टोटल 46 युवा विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है इतने छात्रों को। तो इस बार 46 स्टूडेंट्स को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। 2019 में 30 और 2018 में सैंतालीस छात्रों को इसे सम्मानित किया गया था। देखिए, वर्ष 2018 में युवा विज्ञान पुरस्कार स्कीम लॉन्च की गई थी हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा, ताकि जो छात्र हैं वो साइंस सब्जेक्ट को चूज़ करें और आगे रिसर्च का कार्य करें। तो प्लस टू क्लास में जो भी टॉप टेन पोजीशन पर स्टूडेंट रहते हैं उन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है और इस अवार्ड को दिया जाता है Himachal Pradesh council for science technology and environment द्वारा, जिसकी स्थापना तीन जनवरी उन्नीस सौ छियासी को की गई थी और शिमला में इसका हेडक्वार्टर है। हिमाचल प्रदेश की पहली महिला प्रधान मुख्य वन संरक्षण संरक्षक और वन से सेना प्रमुख कौन है? तो पहली महिला है ये, इनका नाम क्या है? सविता शर्मा। और अभी इनकी रिटायरमेंट भी होने वाली है, लेकिन नाम याद रखिएगा पहली महिला है इसलिए इंपॉर्टेंट है। आईपीएल 14 की नीलामी के दौरान हिमाचल प्रदेश क्रिकेट टीम के किस क्रिकेटर को कोलकाता नाइट राइडर्स टीम के लिए खेलने के लिए चुना गया है? तो कौन है ये? ये है वैभव अरोड़ा और ये एक ऑलराउंडर है। याद रखिएगा कोलकाता नाइट राइडर की टीम के लिए इन्हें चुना गया। बात करें आईपीएल की, वर्ष 2008 में इसे शुरू किया गया था, उस समय था आईपीएल वन। सबसे ज़्यादा बार आईपीएल कौन सी टीम जीती है? वो जीती है मुंबई इंडियन पाँच बार। सबसे ज़्यादा रन है विराट कोहली के, सबसे ज़्यादा विकेट है लसिथ मलिंगा की। और आईपीएल का जो सेकंड सीजन हुआ था वो हुआ था साउथ अफ्रीका में और उसे जीता है डेक्कन चार्जर्स ने। और आईपीएल का थर्टीन एडिशन पिछला एडिशन हुआ था 2020 में यूएई में और उसमें जीता है मुंबई इंडियंस ने। और इस बार का जो एडिशन है आईपीएल का फोर्टीन, पहला जो हाफ सत्र हुआ वो हुआ इंडिया में, अब जो सेकंड लेग है वो यूएई में कंटिन्यू की जा रही है। हिमाचल प्रदेश में कितने क्लस्टर प्राइमरी स्कूल बनाए जाएंगे? तो टोटल 100 क्लस्टर प्राइमरी स्कूल बनाए जाएंगे हिमाचल प्रदेश में और पहले चरण में ही 100 क्लस्टर प्राइमरी स्कूल बनाए जाएंगे। और स्कूलों में छात्रों की संख्या सबसे अधिक है उन स्कूलों को क्लस्टर स्कूल बनाया जाएगा।
भारत सरकार की प्लांट वैरायटी रजिस्ट्री ने किस सेब की नई किस्म को संशोधित किस्म के रूप में पंजीकृत किया है? यानी कि हिमाचल प्रदेश की कौन सी वैरायटी एप्पल की वैरायटी है जिसे कि अब भारत सरकार की जो प्लांट वैरायटी रजिस्टर है उसके अंतर्गत रजिस्टर किया गया है? तो इसका नाम है रेड डिलीशियस। देखिए, कोटखाई के जलटाहर गांव के एक बागवान जिनका नाम है प्रेम सिंह चौहान, तो उन्होंने ये दावा किया था कि उन्होंने एक नई वैरायटी तैयार की है सेब की जिसका नाम रखा गया है रेड डिलीशियस, और इनके जो दावे को सही पाया गया, अब पेटेंट इनके नाम कर दिया गया है। और ऐसा भी याद रखिएगा, एप्स के नाम से इसको पेटेंट को नाम रखा गया है। राष्ट्रीय खुम्ब अनुसंधान केंद्र सोलन के वैज्ञानिकों द्वारा तैयार मशरूम की एक नई किस्म का नाम क्या है? तो नई वैरायटी मशरूम की बनाई गई है, इसका नाम क्या रखा गया है? हिरेशियम मशरूम। आप देख सकते हैं ये है हिरेशियम मशरूम और नर्वस सिस्टम के लिए काफ़ी ज़रूरी है और भूलने की बीमारी भी दूर करेगा, ऐसा दावा किया गया है। इसमें आयरन और प्रोटीन काफ़ी पोषक तत्वों से भरपूर है ये। इसका नाम याद रखिएगा, इसका नाम है हिरेशियम और इसे तैयार करने में लगभग पाँच वर्ष लग गए। राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों के लिए हिमाचल प्रदेश की कौन सी घाटी को विकसित किया जाएगा? तो हिमाचल प्रदेश की चांसल वैली को विकसित किया जाएगा। चांसल वैली कहाँ है? ये है शिमला डिस्ट्रिक्ट में। और जो चांसल पीक है, हाईएस्ट पीक है, वो है 4520 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, यानी कि 14830 फीट की ऊंचाई पर स्थित। और जो चांसल पास है वो डोडरा कवार को रोड से कनेक्ट करता है, दोनों ही शिमला में है। और चांसल पास की ऊंचाई जो है 3750 मीटर है। Ease of doing business reform में हिमाचल प्रदेश की रैंक क्या है? तो क्या रैंक है हिमाचल प्रदेश की? सेवन्थ प्लेस पर है हिमाचल प्रदेश और ये 2019 के लिए रिलीज की गई थी। Ease of doing business reform action plan, याद रखिएगा 2019 के लिए थी। इसमें हिमाचल प्रदेश का रैंक सेवन्थ है और नंबर वन पर है आंध्र प्रदेश। निम्न में से कौन सा राज्य ई कैबिनेट को लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो कौन सा राज्य बना है? ये बना है हिमाचल प्रदेश, जिसने ई कैबिनेट को लागू किया है और देश का पहला राज्य बना है। देखिए, ई कैबिनेट को लागू क्यों किया गया? तो हिमाचल प्रदेश सरकार जो है, हिमाचल प्रदेश की जो कैबिनेट है उसे पेपरलेस बना रही है, इसीलिए ई कैबिनेट एप्लीकेशन शुरू की गई ताकि पेपरलेस बनाया गया बनाया जाए, जो भी कार्य है सारा का सारा लैपटॉप या टैब पे किया जाए। हिमाचल प्रदेश में कितने राजस्व जिले हैं? तो टोटल हिमाचल प्रदेश में जो है थर्टीन राजस्व जिले हैं। ऐसे देखा जाए तो टोटल जिले कितने हैं? बारह। तो और राजस्व जिले यानी कि रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश में कितनी है? थर्टीन। ये देखिए पूरी पूरी लिस्ट लिखी गई है यहाँ पर, जिसमें याद रखिएगा बद्दी और नूरपुर ये दो राजस्व जिले हैं और कौन सा नहीं है वो है लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति इसमें नहीं है। तो वर्ष 2020 में यानी कि सितंबर 2020 में एक रिपोर्ट जारी की गई थी एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट द्वारा, जिसमें कि सबसे बेस्ट जो राजस्व जिला है हिमाचल प्रदेश का वो है बिलासपुर और नंबर लास्ट में रहा था नूरपुर, थर्टी नंबर पर था नूरपुर। और इसमें जो है फोर परफॉर्मेंस पैरामीटर को जज किया गया था। देवभूमि हिम कला मंच शिमला द्वारा कला शिखर सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो सम्मानित किया गया हरजीत कुमार को। याद रखिएगा कला शिखर सम्मान 2021 ये दिया गया देवभूमि हिम कला मंच शिमला द्वारा और हरजीत कुमार से को इसे सम्मानित किया गया। हिमाचल प्रदेश में अपनी तरह का पहला मानव वन्यजीव संघर्ष के लिए यानी कि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्ट के लिए हेल्पलाइन नंबर कौन से क्षेत्र में शुरू किया गया है? तो ये किया गया है शिमला के क्षेत्र में। देखिए काफ़ी ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्ट देखने को मिलते हैं और इससे काफ़ी कॉल्स आ रही थी, इसीलिए जो शिमला म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है उन्होंने शिमला और शिमला के आसपास एरिया के लिए जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्ट है उसके लिए फ़ोन नंबर भी जारी किया।
Snow leopard research centre is located at which place, यानी कि बर्फानी तेंदुए का जो अध्ययन केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो है किब्बर में स्थित। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट का मैप है और यहाँ पर है किब्बर। हिमाचल प्रदेश सरकार कौन सी योजना के अंतर्गत हर पंचायत में शमशान घाट का निर्माण करवा रही है? तो कौन सी योजना के अंतर्गत कर रही है? ये कर रही है मोक्ष धाम योजना के अंतर्गत। किसी को मोक्ष चाहिए तो यहाँ पर जा सकते हैं और मोक्ष ध्यान योजना के अंतर्गत प्रत्येक पंचायत में मोक्ष धाम बनाए जा रहे हैं, यानी कि शमशान घाट बनाए जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश के कौन से गांव में भारत का पहला हीम का पौधा रोपित किया गया? देखिए ये भी पुराना क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए ऐड किया गया। तो कौन सा पहला गांव है जहां पर भारत का पहला हींग का पौधा रोपित किया गया? तो ये है क्वारिंग विलेज। क्वारिंग कहाँ पर है? ये है लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। देखिए पहले जो है अफगानिस्तान से हींग लाया जाता था, लेकिन हिमाचल प्रदेश का institute of Himalayan bioresource technology जो कि पालमपुर में स्थित है, उनके द्वारा अफगानिस्तान से हींग के बीज लाए गए थे और अब इनके पौधे तैयार किए गए। ट्रायल के तौर पर लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट को चुना गया और वहाँ पर क्वारिंग विलेज है, वहाँ पर इन्हें लगाया गया। और देश में सालाना हींग की खपत कितनी है? 1200 टन, जिसमें से कि 90% अफगानिस्तान से, 8% उज्बेकिस्तान से और 2% जो है ईरान से लाया जाता था। हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस वन्यजीव अभ्यारण्य के शून्य दशमलव छः तीन वर्ग किलोमीटर सॉरी हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस वन्यजीव अभ्यारण्य के 0.63 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को रद्द करने का निर्णय लिया है? तो कौन सा क्षेत्र है ये? ये है रेणुका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखिए रेणुका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो 0.14 स्क्वायर किलोमीटर एरिया है उसमें कुछ डेवलपमेंट कार्य करने की सोच रही थी रेणुका जो एसोसिएशन है वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन उसे जो है पहले कंजर्वेशन एरिया में रखा गया था। तो अब हिमाचल सरकार ने 0.63 स्क्वायर किलोमीटर एरिया को अब इसे फ्री कर दिया गया है और अब इसे जो है सेंचुरी में नहीं रखा गया है, यानी कि अब वहाँ पर डेवलपमेंट कार्य किए जा सकते हैं, जैसे टॉयलेट, कम्युनिटी हॉल, कुछ अगर बिल्डअप करना हो तो वहाँ पर कर सकते हैं। तो total 0.63 square kilometre area का जो है वहाँ पर ओपन कर दिया गया है, अब वहाँ पर कंस्ट्रक्शन कार्य किया जा सकता है। आप देख सकते हैं ये है रेणुका जी लेक और ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना की गई थी और तीन हज़ार आठ सौ three point eight seven square kilometre इसका एरिया है। अभी हम बात करें हैं रेणुका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी और 3.87 स्क्वायर किलोमीटर जो है इसका एरिया है, जिसमें कि रेणुका जी कैचमेंट लेक अगर एरिया को अटैच करें तो 4.02 स्क्वायर किलोमीटर पूरा एरिया बन जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मैप में ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट है हमारे यहाँ पे और यहाँ पर है रेणुका जी लेक। एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत हिमाचल प्रदेश को किस राज्य के साथ जोड़ा गया है? तो किस राज्य के साथ जोड़ा गया है हिमाचल प्रदेश को? ये जोड़ा गया है केरला के साथ। याद रखिएगा एक भारत श्रेष्ठ भारत को के तहत हिमाचल प्रदेश को केरला के साथ जोड़ा गया है। और एक भारत श्रेष्ठ भारत को कब अनाउंस किया गया? ये किया गया था इकतीस अक्टूबर 2015 को। उस दिन राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, इसीलिए एक भारत श्रेष्ठ भारत अनाउंस किया गया था। इसमें अलग अलग राज्यों की पेयरिंग बनाई जाती है ताकि अलग अलग राज्य एक दूसरे राज्य के कल्चर को समझ सकें।
निज पथ का अविचल पंथी हिमाचल प्रदेश के किस पूर्व मुख्यमंत्री की आत्मकथा है? तो किसकी आत्मकथा है? यह है शांता कुमार जी की आत्मकथा। याद रखिएगा, निज पथ का अविचल पंथी इनके द्वारा ये लिखी गई है। बात करें शांता कुमार जी की, बारह सितंबर उन्नीस सौ चौंतीस को कांगड़ा में इनका जन्म हुआ था और हिमाचल प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे ये। और बाईस जून उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर चौदह फरवरी उन्नीस सौ अस्सी तक इन्होंने कार्यकाल संभाला। और इनकी जो पत्नी पत्नी थी पिछले वर्ष उनका निधन हुआ, उनका नाम था लेट संतोष शैलजा। आईपीएल की तर्ज तर्ज पर क्रिकेट क्रांति लीग किस स्थान पर खेला जाएगा? तो कहाँ पर खेला जाएगा? ये खेला जाएगा रोहड़ू पर। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिकों के सैर सपाटे और मनोरंजन के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो कौन सी योजना है ये? इस योजना का नाम है पंचवटी योजना। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनके सैर सपाटे के लिए पंचवटी योजना को शुरू किया है। अलग अलग पार्कों और बार्कों बागों का निर्माण किया जाएगा। बिग बॉस चौदह की विजेता रूबीना डिलायक हिमाचल प्रदेश के किस जिले से है? तो कहाँ से हैं? बिग बॉस फोर्टीन की विनर थी ये, तो कौन से जिले से हैं? ये है शिमला डिस्ट्रिक्ट से। इनका जन्म छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ और शिमला डिस्ट्रिक्ट के चौपाल के शांता विलेज की ये रहने वाली हैं। इनके फादर का नाम है गोपाल ढिलायक, मदर का नाम है शकुंतला ढिलायक। और इन्होंने काफ़ी सीरियल भी किए जैसे कि छोटी बहू और शक्ति, और अभी बिग बॉस फोर्टीन की ये विनर हैं। तीन दिवसीय उड़ान मेला दो हज़ार इक्कीस किस बैंक द्वारा समर्थित था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जो उड़ान मेला है शिमला के रिज मैदान पर लगा था और इसे समर्थन दिया गया था, यानी कि इसे फाइनेंशियल असिस्टेंस दी गई थी नाबार्ड द्वारा, National Bank for Agriculture and Rural Development. याद रखिएगा शिमला में इसका आयोजन किया गया था उड़ान मेले का, तीन दिवसीय ये मेला था। इस मेले में जो भी हमारे प्रोडक्ट हैं उन्हें प्रमोट किया गया था। किस बैंक की वित्तीय मदद से हिमाचल प्रदेश में पहली बार अमेरिका से आयातित पाँच लाख सेब और अन्य फलों के पौधे लगाए जाएंगे? तो कौन सा बैंक जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा जिसमें कि हिमाचल प्रदेश में पाँच लाख सेब और अन्य पौधे लगाए जाएंगे? तो ये लगाए जाएंगे वर्ल्ड बैंक की हेल्प से। इसके लिए विश्व बैंक द्वारा एक हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ की वित्तीय मदद दी गई है हिमाचल प्रदेश को और लगभग पाँच लाख सेब और अन्य फलदार पौधे लगाए जाएंगे हिमाचल प्रदेश में इस योजना के अंतर्गत। हिमाचल प्रदेश की कौन सी ग्राम पंचायत सोलर लिफ्टिंग सिंचाई संयंत्र बनाने वाली देश की पहली पंचायत बन गई है? तो कौन सी पंचायत है ये? ये है सेरी पंचायत जो कि मंडी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश की जो मंडी डिस्ट्रिक्ट की सेरी पंचायत है, सेरी पंचायत जो है विकास खंड गोहरा गोहर में आती है। तो देश की पहली पंचायत बन गई है जहां पर सोलर लिफ्टिंग सिंचाई प्लांट लगाया गया है। राज्य स्तरीय छेछू मेला किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है रिवालसर में। रिवालसर जो है मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, आप देख सकते हैं यह रिवालसर लेक, और वहाँ पर छेछू फेयर यानी कि छेछू फेयर आयोजित किया जाता है और ये किया जाता है मंडी डिस्ट्रिक्ट के रिवालसर जगह में, और वहाँ पर रिवालसर लेक भी है। और ये किया जाता है गुरु पद्म संभव, उनके जन्मदिन के अवसर पर इसे मनाया जाता है। गुरु पद्म संभव बुद्धिस्ट गुरु थे और उनके जन्मदिवस के अवसर पर छेछू फेयर मनाया जाता है और काफ़ी हज़ारों की संख्या में उनके फॉलोअर्स यहाँ पर आते हैं। रिवालसर को त्रिवेणी के नाम से जाना जाता है पूरे वर्ल्ड में। यहाँ पर बुद्धिज़्म, सिख और हिंदू रिलीजन के काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेस हैं।
ये है पद्म संभव का स्टैचू जो कि रिवालसर में बनाया गया है। कल्पा में अधिकतम तापमान कितना दर्ज किया गया जिसने 28 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है? तो मैक्सिमम जो है 19 डिग्री टेम्परेचर दर्ज किया गया कल्पा कल्पा में और इसने 28 साल पुराना रिकॉर्ड जो है तोड़ा है। राज्य स्तरीय पेंचक सिल्ट मार्शल आर्ट प्रतियोगिता में किस जिले ने सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते हैं? तो मंडी डिस्ट्रिक्ट ने सबसे अधिक गोल्ड मेडल जीते हैं राज्य स्तरीय पेंचक सिलाट मार्शल आर्ट प्रतियोगिता, और दो दिवस की ये प्रतियोगिता थी और इसमें मंडी डिस्ट्रिक्ट ने बाईस स्वर्ण पदक जीते, बिलासपुर ने नौ और कांगड़ा ने छः स्वर्ण पदक जीते और तीसरा स्थान हासिल किया। हिमाचल प्रदेश में पहली बार किस नस्ल के मुर्गे मुर्गी का पालन किया जाएगा? तो किसका किया जाएगा? ये किया जाएगा कड़कनाथ का। आपने इमेज देख के पहचान लिया होगा, इस तरह का मुर्गा होता है कड़कनाथ। गोपालपुर चिड़िया घर के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? देखिए मैं रीड करता हूँ इनको। यह कांगड़ा जिले में स्थित है। यहाँ पर एशियाई शेर शेरनी का जोड़ा मौजूद है और इसके नज़दीक बनेरखड़ बहती है। देखिए तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, सभी कथन सही हैं। यहाँ पर देखिए मैप में ये हमारा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है जिसे जिसका कि येलो कलर किया गया है और ये ग्रीन कलर में जो है ये है हमारा गोपालपुर जू और यहाँ पर है बनेरखड़। कौन से अभियान के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए 8000 स्वास्थ्यकर्मी की टीमें घर घर जाकर लोगों के लक्षणों की जांच करेंगी? ये भी पुराना क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट हो रहा है इसलिए इसे यहाँ पर डाला गया। करेक्ट आंसर है हिम सुरक्षा अभियान। देखिए हिम सुरक्षा अभियान को 24 नवंबर 2020 को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने रिज मैदान से शुरू किया गया था और 25 नवंबर से लेकर 27 दिसंबर तक इस अभियान को चलाया गया। इसके इसमें जो है हमारा Ayurveda department, women and child development, Panchayati Raj, district administration और जितने भी एनजीओज हैं उन सभी ने साथ मिलकर कार्य किया और जो हेल्थ वर्कर हैं घर घर जाके सभी का टेस्ट करेंगी और पता लगाएंगी कि किन किन को टीबी, लेप्रोसी, शुगर और हाई ब्लड प्रेशर है और जिन जिन को ये सिम्टम है उनमें कोविड नाइन्टीन के लक्षण है या नहीं है उन्हें चेक किया जाएगा। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने किस संगठन द्वारा आयोजित दो दिवसीय इंटरेक्टिव क्षमता निर्माण पहल कार्यक्रम का उद्घाटन किया? यानी कि interactive capacity building initiative programme को ऑर्गेनाइज किया गया था। तो किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? तो ये किया गया था United Nation Office on Drugs and Crime. यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, हमारे इस समय जो राज्यपाल हैं वो है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, बंडारू दत्तात्रेय नहीं है। लेकिन फरवरी माह में ये आयोजित किया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन उस समय का है, इसलिए यहाँ पर लिखा गया है। तो याद रखिएगा जो ये interactive capacity building initiative programme है इसे ऑर्गेनाइज किया गया था United Nation Office on Drugs and Crime द्वारा। देखिए ड्रग्स के लिए और ड्रग्स और क्राइम को रोकने के लिए हिमाचल प्रदेश में काफ़ी कार्य किए जा रहे हैं और एक इंटरेक्टिव प्रोग्राम भी है जिसका नाम है इंटरेक्टिव कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम। इसे शुरू किया गया हिमाचल प्रदेश में और इसे शुरू किया गया था United Nation Office on Drugs and Crime द्वारा और जिसका कि रीजनल ऑफिस जो है वो है न्यू दिल्ली में। इसके लिए वर्चुअली काफ़ी प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज किए गए। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में भारत में पहली बार ऐसा एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है एचपी नशा निवारण बोर्ड, जो कि नशा निवारण के लिए बनाया गया है, जिसके हेड कौन है? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर। नशे को रोकने के लिए काफ़ी कार्य किए जा रहे हैं इस बोर्ड के द्वारा और इस बोर्ड के जो कन्वीनर और एडवाइजर यानी कि जो संयोजक और सलाहकार हैं वो कौन है? श्री ओम प्रकाश शर्मा, ओपी शर्मा।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस निगम की दो यूरो सिक्स एसी वॉल्वो कोच को हरी झंडी दिखाई? तो इतना इतना ही याद रखिएगा। तो ये है हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम यानी कि Himachal Pradesh tourism development corporation, इसकी दो यूरो सिक्स की एसी वॉल्वो कोचेज हैं, इन्हें फ्लैग ऑफ किया गया। हिमाचल प्रदेश के किस सांस्कृतिक कार्यक्रम की तस्वीर देशी शराब ब्रांड से हटा ली गई है? काफ़ी कन्फ्लिक्ट हुआ था, काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी इसके लिए, क्योंकि जो हमारी देशी शराब की ब्रांड है उसमें इस तस्वीर को लगाया गया था। तो सांस्कृतिक कार्यक्रम कौन सा है? वो है नाटी। यहाँ पे देखिए आप इमेज में, ये हिमाचल प्रदेश की देशी शराब की ब्रांड, इसका नाम है संतरा, और इसमें नाटी की तस्वीर को लगाया गया था। इसके लिए काफ़ी कन्फ्लिक्ट भी हुआ और लोगों ने डिमांड की कि इसको हटाया जाए। इसके अलावा ये भी ध्यान रखिएगा कि पंजाब में भांगड़ा ढोल और पंजाबी हीर नाम की इस तरह की देशी शराब बेची जाती है और राजस्थान में घूमर और ढोला मारू इस तरह की तस्वीरें भी लगाई गई है शराब की देसी ब्रांड के ऊपर। और हिमाचल प्रदेश में जब नाटी की तस्वीर लगाई गई संतरे की ब्रांड के ऊपर, संतरे की शराब की बोतल के ऊपर, तो उसके उसके ऊपर काफ़ी कन्फ्लिक्ट हो गया और उसे रिमूव करना पड़ा। हिमाचल प्रदेश सरकार ने किस नगर निगम अधिनियम में संशोधन किया है जो कि पार्टी प्रतीकों पार्टी के प्रतीकों पर नगर निगमों के चुनाव कराने का मार्ग प्रदर्शित करता है? यानी कि जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के हमारे चुनाव होंगे उसे पार्टी के सिंबल पर किया जा सकेगा। इसके लिए जो एक एक्ट है उसका संशोधन किया गया। तो कौन सा एक्ट है? ये है Himachal Pradesh municipal corporation act 1994। इससे क्या होगा कि पार्टी के सिंबल पर इलेक्शन लड़ सकेंगे। पहली बार ऐसा हुआ हिमाचल प्रदेश में। और एक्ट का नाम याद रखिएगा Himachal Pradesh municipal corporation act 1994। और जो रूल्स हैं वो बनाए गए हैं Himachal Pradesh municipal corporation rule 2012। इसके अलावा इसमें ओबीसी को भी रिजर्वेशन प्रोवाइड की गई और डिस्क्वालिफिकेशन रखा गया अगर कोई डिफेक्शन का ग्राउंड ब्रीच करता है। इसके अलावा नो कॉन्फिडेंस मोशन भी चलाया जाएगा उनके खिलाफ। किस स्थान पर किसानों के हित के लिए डॉक्टर वाई एस परमार विश्वविद्यालय द्वारा क्षेत्रीय बागवानी अनुसंधान और प्रशिक्षण स्टेशन की स्थापना की जाएगी? तो ये की जाएगी सिरमौर के धौलाकुआं में। हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल ने हमीरपुर जिले के government senior secondary school Manoh का नाम बदलकर किस गलवान शहीद के नाम पर रखने की सहमति दी? तो कौन है ये? ये हैं मार्टियर अंकुश ठाकुर और गलवान में शहीद हुए थे जब इंडिया और चाइना का कन्फ्लिक्ट हुआ था। तो government senior secondary school Manoh ये कहाँ पर है? हमीरपुर जिले में है। इसका नाम बदलकर अब इनके नाम पर रखा जाएगा शहीद Ankush Thakur government senior secondary school Manoh. केंद्र सरकार द्वारा प्रकाशित अधिसूचना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के कौन से वन्यजीव अभयारण्य के चारों तरफ का पचास वर्ग किलोमीटर क्षेत्र जो है पर्यावरण के प्रति संवेदनशील घोषित किया गया है? तो जो इस ये जो हमारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसके चारों तरफ का पचास वर्ग किलोमीटर का एरिया है, इसे सेंसिटिव यानी कि पर्यावरण के प्रति प्रति संवेदनशील घोषित किया गया है। तो कौन सा है? ये है नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहाँ पे देखिए मैप में ये मंडी डिस्ट्रिक्ट है, ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट है और मंडी डिस्ट्रिक्ट में आप ये जो ग्रीन लाइन देख रहे हैं ये है ब्यास नदी और ये है नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ही मंडी डिस्ट्रिक्ट की जो हाईएस्ट पीक है नागरू वो भी स्थित है। और इसके जो चारों तरफ का पचास वर्ग किलोमीटर के एरिया है उसे अब इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है, एनवायरनमेंट को इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है।
इसके अलावा ये जो हमारी नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसमें याद रखिएगा इसका जो एरिया है मंडी और कुल्लू में स्प्रेड है और इसका 132 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैला है और इसमें काफ़ी फ्लोरा और फौना की प्रजातियां पाई जाती हैं। ये भी याद रखिएगा, इसके एक साइड में है हमारी ऊहल खड्ड, इसको भी याद रखिएगा, इस तरह से है ये, यहाँ पर है ऊहल खड्ड और ये है हमारी नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और यहाँ पर जो है ये है व्यास नदी, इस तरह से याद रखिएगा। हिमाचल प्रदेश का पहला शिवधाम मंडी जिले के किस स्थान पर बनेगा? तो ये कहाँ बनेगा? ये बनेगा कांगनीधार में। मंडी जिले में है कांगनीधार। यहाँ पर समझिए, देखिए ये जो है ये है हमारी ब्यास नदी मंडी डिस्ट्रिक्ट में और ये सारा का सारा जो है ये मंडी टाउन है और ये जो है ये है ऊहल खड्ड और ये है सुकेती खड्ड, ठीक है जी। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये प्लेन एरिया है, ये है कांगनीधार, तो यहाँ पर शिवधाम को बनाया जाएगा। और इसके लिए हिमाचल प्रदेश की जो छोटी काशी है, बारह जो छोटी काशी मंडी है, वहाँ पर बारह ज्योतिर्लिंगों का शिवधाम बनाया जाएगा। और इसका जो डिज़ाइन है वो ओम आकृति का रखा गया है। आप देख सकते हैं ये वो डिज़ाइन बनाया गया है, ओम आकृति का डिज़ाइन रखा गया है इस शिवधाम के लिए। और 150 करोड़ रुपए से इस शिवधाम को बनाया जाएगा। इसमें फेज वन का कार्य शुरू कर दिया गया है और पहले चरण में जो है 40 करोड़ रुपए की लागत से कार्य किया जाएगा। इसके अलावा इसमें 12 ज्योतिर्लिंग इस्टेब्लिश किए जाएंगे और सिक्किम के नामची स्थान पर 4 ज्योतिर्लिंग वाला शिवधाम है। तो 12 ज्योतिर्लिंग वाला शिवधाम जो है अब पूरे भारत में पहला बनेगा, वो होगा हिमाचल प्रदेश के मंडी डिस्ट्रिक्ट में। इसके अलावा बात करें मंडी डिस्ट्रिक्ट की, कुछ क्वेश्चन हैं वो मंडी डिस्ट्रिक्ट के बार बार पूछे जाते हैं। जैसे मंडी डिस्ट्रिक्ट का जो है, मंडी का तिब्बती नाम क्या है, वो है सहूर। कुछ जगह जहूर भी लिखा है, कुछ सहूर भी लिखा है। ऑप्शन में एग्जाम में जो ऑप्शन आएगी उसे टिक कीजिएगा। अलाइड के एग्जाम में क्वेश्चन आई थी, उसका नाम वो जो ऑप्शन थी वो था आया हुआ जहूर की मंडी का तिब्बती नाम क्या है, वहाँ पे ऑप्शन में जहूर था, तो इस पर टिक कीजिएगा। इसे मांडव नगर के नाम से भी जाना जाता है। और मंडी का विभाजन जो है वो सुकेत रियासत से हुआ था। साहूसेन और बाहुसेन ये दो भाई थे और इनका आपस में झगड़ा हुआ तो बाहुसेन ने मंडी रियासत की स्थापना की। और अजबर सेन जो कि बाहुसेन की उन्नीसवीं पीढ़ी के संतान थे, तो पंद्रह सौ सत्ताईस में उन्होंने मंडी शहर की स्थापना की। और मंडी रियासत के दसवें राजा थे राजा रिद्ध सेन, उन्होंने चौदह आदित्य मंदिर का निर्माण किया और मंडी को शिवनगरी बनाया। इसके अलावा मंडी को कला व सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है। किस बैंक की 40 करोड़ की सहायता से मंडी शहर का सौंदर्यकरण किया जा रहा है? तो मंडी शहर का सौंदर्यकरण जो है 40 करोड़ की सहायता से एशियन डेवलपमेंट बैंक की हेल्प से किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश सरकार चुक के भौगोलिक संकेत के लिए भौगोलिक संकेत चाहती है। चुक हिमाचल प्रदेश के किस स्थान से संबंधित है? तो चुक जो है हिमाचल प्रदेश के चंबा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। आप देख सकते हैं इमेज में इसे कहते हैं चुक। चुक एक प्रकार की चटनी होती है जो कि चित्राली चिली से बनती है और चित्राली चिली जो है ये मुख्य रूप से चंबा में उगाई जाती है। हिमाचल प्रदेश सरकार किस योजना के तहत राज्य के पात्र किसान उत्पादक संगठनों को प्रोत्साहन और रियायतें और सुविधा प्रदान करने करेगी? तो कौन सी योजना है जिसके अंतर्गत जो हिमाचल प्रदेश के जो पात्र किसान उत्पादक संगठन है यानी कि फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है उन्हें इंसेंटिव दिया जाएगा, कंसेशन और फैसिलिटी दी जाएगी। तो योजना है मुख्यमंत्री कृषि कोष स्कीम। क्या नाम है इसका? मुख्यमंत्री कृषि कोष स्कीम। इसमें जो है सीड मनी दी जाएगी जिसमें कि thirty percent of total project cost रखा गया है, या फिर जो टोटल जैसे जो टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट है उसका थर्टी परसेंट दिया जाएगा, जिसमें कि मैक्सिमम जो है छः लाख रुपए दिए जाएंगे। अगर किसी की जो सीड मनी है उसका थर्टी परसेंट सात लाख हो रहा है तो सात लाख नहीं छः लाख ही दिए जाएंगे।
और जो टोटल इक्विटी है उसे रेज किया जाएगा, उसका हाफ ही दिया जाएगा, वन एंड हाफ ही दिया जाएगा। इसको याद रखिएगा, ये है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। इसका नाम है मुख्यमंत्री कृषि कोष स्कीम। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस स्थान पर जल क्रीड़ा गतिविधियों का उद्घाटन किया? तो कहाँ पर किया? ये किया ततापानी में। इसका नाम याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और इसे किया गया नई राहें नई मंजिल प्रोग्राम के अंतर्गत। नई राहें नई मंजिल में हिमाचल प्रदेश में जितने भी पुराने जो हमारे टूरिज्म प्लेस हैं उनको डेवलप किया जा रहा है ताकि हिमाचल प्रदेश में टूरिज्म प्रमोट किया जा सके। और वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के लिए हिमाचल प्रदेश के मंडी डिस्ट्रिक्ट के करसोग के नज़दीक एक जगह है ततापानी, वहाँ पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को शुरू किया। इसमें speed boat, water skiing, jet skiing, sky boarding और वाटर स्कूटर क्रूज, इस तरह के जो वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हैं वो की जाएंगी। इसके अलावा टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए काफ़ी कार्य भी किए जा रहे हैं, जैसे कि वाटर ट्रांसपोर्ट शुरू की जाएगी कोल डैम एरिया में, वहाँ पर पॉसिबिलिटी देखी जा रही है। और सतलुज आरती को भी शुरू किया गया और एक हज़ार नौ सौ पचानवे किलोग्राम खिचड़ी बनाई गई ततापानी एरिया में, और इसके लिए गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी मिला इसके लिए। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस विभाग का ई सेवा पोर्टल लॉन्च किया है? तो कौन से विभाग का है? ये है टूरिज्म डिपार्टमेंट का ई सेवा पोर्टल। आईआईटी मंडी द्वारा 24 फरवरी 2021 को कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो कौन सा मनाया गया? ये था इनका बारहवां स्थापना दिवस। याद रखिएगा आईआईटी मंडी का बारहवां स्थापना दिवस था। और पूरे भारत में कितने आईआईटी हैं? टोटल 23 आईआईटी हैं। बात करें आईआईटी मंडी की, मंडी डिस्ट्रिक्ट के कमांद विलेज में स्थित है। 24 फरवरी 2009 को इसकी स्थापना की गई थी। चेयरमैन है प्रेमव्रत, डायरेक्टर हैं अजीत कुमार चतुर्वेदी और इसे ऑपरेट किया जाता है आईआईटी रुड़की द्वारा। और आईआईटी मंडी के जो बगल में जो नदी बहती है वो है ऊहल नदी, यानी कि ऊहल खड्ड। हिमकेयर योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवारों के लिए प्रीमियम कितना रखा गया है? तो कितना प्रीमियम है? जो बीपीएल और बीपीएल परिवार हैं उनके लिए जीरो यानी कि शून्य रुपये रखा गया है। देखिए हिमकेयर योजना के अंतर्गत काफ़ी लाभ दिए जाते हैं। पाँच लाख रुपए तक निःशुल्क निःशुल्क इलाज का प्रावधान रखा गया है। बात करें प्रीमियम की तो जो गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार हैं, रेडी फड़ी कार्यकर्ता हैं, उनके लिए निःशुल्क रखा गया है। चालीस प्रतिशत से अधिक दिव्यांग, सत्तर वर्ष की आयु से अधिक वरिष्ठ नागरिक, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिकाएँ, मिड डे मील वर्कर, अंशकालिक कार्यकर्ता, दिहाड़ीदार, आशा वर्कर, इनके लिए तीन सौ पैंसठ रुपये रखा गया है। और जो अन्य बच गए यानी कि जनरल कैटेगरी कैटेगरी के जो इन दो कैटेगरीज में नहीं आते हैं, जो बच गए उनके लिए एक हज़ार रुपये रखा गया है। गूगल कीबोर्ड में हिमाचल प्रदेश की कितनी क्षेत्रीय भाषाएं सम्मिलित की गई हैं? ये भी क्वेश्चन पुराना है लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए एडअप किया गया। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी थ्री थ्री। तो तीन भाषाएं जो हैं गूगल कीबोर्ड में हिमाचल प्रदेश की ऐड की गई हैं और कौन है ये? कांगड़ी, मंडियाली और महासुवी। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किस संस्थान में टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब का उद्घाटन किया? तो कहाँ पर किया? ये किया आईआईटी मंडी में। तो आईआईटी मंडी में 110 करोड़ की लागत से बनाया गया ये टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब और इसका उद्घाटन किया मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने। आईआईटी मंडी की संस्थागत जीवनी का नाम क्या है? यानी कि जो इनकी इंस्टीट्यूशनल बायोग्राफी है उसका नाम क्या रखा है इन्होंने? इन्होंने रखा है scaling the heights IIT Mandi's first decade.
लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर है? ये है नेचौक में। नेचौक कहाँ है? मंडी डिस्ट्रिक्ट में। वर्ष 2009 में इसकी स्थापना की गई थी। इसे एफिलिएशन दी गई है Atal medical and research university द्वारा, जिसका पहले नाम क्या था? Himachal Pradesh university of health sciences. प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के प्रभावी कार्यान्वयन में हिमाचल प्रदेश किस श्रेणी में शीर्ष पर रहा? यानी कि जो हमारी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना है उसमें हिमाचल प्रदेश टॉप रहा है, तो कौन सी कैटेगरी में टॉप है? तो Himachal Pradesh hilly and north east state की कैटेगरी में टॉप पर है। तो याद रखिएगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का जो है दो वर्ष पूरे हुए चौबीस फरवरी को, तो इसमें जो hilly and north east category है स्टेट्स की, उसमें हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है। हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति ने टॉप किया है आधार ऑथेंटिकेशन में और नंबर ऑफ फार्मर पेड में, और ये कैटेगरी थी north east and hill category. और कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट ने टॉप किया है फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ फार्मर्स की कैटेगरी में, और ये भी तो ओवरऑल कैटेगरी थी नॉर्थ ईस्ट और हिली कैटेगरी। और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट जो वो सेकंड रहा किसमें? ग्रीवेंस रिड्रेसल में। नंबर वन पर कौन रहा? उत्तराखंड का नैनीताल डिस्ट्रिक्ट। तो इनको याद रखिएगा। इसमें ओवरऑल कैटेगरी याद रखिएगा, नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट की कैटेगरी है, और इंडिविजुअल जैसे Aadhaar authentication, number of farmer paid और फिजिकल वेरिफिकेशन और ग्रीवेंस रिड्रेसल, ये इंडिपेंडेंट कैटेगरीज थी। इसके अलावा जो हमारी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम है, 24 फरवरी 2019 को इसे शुरू किया गया था और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से इसे लॉन्च किया गया था। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के सचिव कौन है? तो कौन है सचिव? ये है यशपाल शर्मा। आप देख सकते हैं इमेज में ये यशपाल शर्मा हैं और ये सेक्रेटरी हैं, सचिव हैं हिमाचल प्रदेश विधानसभा के और सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। लुहरी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी हमारी सतलुज नदी के ऊपर स्थापित। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैप में ये सतलुज नदी है, यहाँ पर कुल्लू है, यहाँ पर शिमला है, और बीच में जो ब्लैक डॉट देख सकते हैं ये लुहरी प्रोजेक्ट यहाँ पर लगाया जाएगा। और इसकी जो पावर जनरेटिंग कैपेसिटी है 210 मेगावाट है। 1810 करोड़ की लागत से इसका निर्माण किया जाएगा और सतलुज नदी के ऊपर इसका निर्माण किया जाएगा और ये शिमला और कुल्लू के बॉर्डर पर बनाई जाएगी। इसके लिए जो एमओयू साइन किया गया था वर्ष 2019 में, नवंबर 2019 में जो rising Himachal global investor meet हुई थी, वहां पर इसके लिए एमओयू साइन किया गया था और इसे इंप्लीमेंट किया जाएगा सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड द्वारा। और इसमें जो मॉडल होगा वो होगा बूम मॉडल, यानी कि build own operate maintain model. उन्नत जीवन समर्थन प्रणाली एम्बुलेंस यानी कि advance life support system ambulance का क्या नाम है, जिसे हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हरी झंडी दिखाई है। इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है जीवनदायिनी। ये देख सकते हैं आप। इसमें ये याद रखिएगा कि टोटल सिक्स जो है new advance life support system ambulance जो है इन्हें फ्लैग ऑफ किया गया, इनका नाम रखा गया जीवनदायिनी। हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं उनमें इस एम्बुलेंस को भेजा गया है। इसमें जो है एडवांस फैसिलिटी दी गई है, जैसे कि ICU ventilator, vital sign monitor, automatic external defibrillator, syringe infusion pump, इस तरह की जो एडवांस फैसिलिटीज़ हैं वो सारी की सारी दी गई हैं। ड्राइविंग लाइसेंस, पंजीकरण प्रमाण पत्र और परमिट के बारे में राज्य को लोगों को सुविधा प्रदान करने के लिए हिमाचल प्रदेश परिवहन विभाग ने कौन सी सुविधा शुरू की है? इसका नाम क्या रखा गया है? ई परिवहन व्यवस्था। इसमें जो भी हमारा ड्राइविंग लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और परमिट है वो सारे के सारे हम ले सकते हैं इस ई परिवहन व्यवस्था के अंतर्गत। इस तरह का इसका पोर्टल बनाया गया है।
स्वर्ण जयंती कार्यक्रम के तहत आयोजित राज्य स्तरीय फोर्टिफिकेशन शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? यानी कि जो स्टेट लेवल का फोर्टिफिकेशन समिट था उसे ऑर्गेनाइज किया गया गोल्डन जुबली प्रोग्राम के अंतर्गत। इसकी अध्यक्षता किसने की? इसकी अध्यक्षता की राजेंद्र गर्ग ने। राजेंद्र गर्ग हिमाचल प्रदेश के फूड सिविल सप्लाईज और कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर हैं। देखिए फूड फोर्टिफिकेशन किसे कहते हैं? जो फूड फोर्टिफिकेशन है उसमें जो फूड होता है हमारा उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट एडअप किए जाते हैं, उसे कहते हैं फूड फोर्टिफिकेशन। तो इसके लिए जो सेमिनार आयोजित किया गया था हमारे हिमाचल प्रदेश के फूड सिविल सप्लाईज और कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर हैं वो हैं राजेंद्र गर्ग, इनके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। इसके अलावा प्रिंटिंग और स्टेशनरी डिपार्टमेंट भी इन्हीं के पास है और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है घुमारवीं जो कि है बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। सर्पदंश के नियंत्रण के लिए एक रणनीतिक योजना बनाने के लिए डब्ल्यू एच ओ के विशेषज्ञों के पैनल में हिमाचल प्रदेश के किस विशेषज्ञ को शामिल किया गया है? यानी कि देखिए जो डब्ल्यू एच ओ का पैनल ऑफ एक्सपर्ट है किसके लिए? स्नेक बाइटिंग एंड वार्मिंग के लिए, यानी कि सर्पदंश के लिए, सांप काटते हैं उसके लिए, उसके लिए एक एक्सपर्ट की कमेटी बनाई गई है डब्ल्यू एच ओ द्वारा। उसके अंदर एक हिमाचल प्रदेश के भी विशेषज्ञ हैं, उनको मेंबर बनाया गया है। तो कौन है वो? वो है Omesh Kumar Bharti, very very important personality और महामारी रोग विज्ञानी हैं ये, और इन्हें इस एक्सपर्ट कमेटी में रखा गया है। एक्सपर्ट कमेटी का नाम याद रखिएगा, स्नेक बाइट मैनेजमेंट के लिए कमेटी बनाई गई है। इसके अलावा वर्ष 2019 में इन्हें पद्मश्री सम्मानित भी किया जा चुका है। अटल रोहतांग टनल के लोकार्पण समारोह के दौरान मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कौन सी पेंटिंग भेंट की गई? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कौन सी पेंटिंग भेंट की मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने? तो इन्हें की थांगा पेंटिंग। ये देखिए अटल रोहतांग टनल का जो उद्घाटन समारोह था उस समय दी गई। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है लेकिन पुराना है, लेकिन इसीलिए इसे एडअप किया गया। बात करें थांका पेंटिंग की, इसे तिब्बतियन बुद्धिस्ट पेंटिंग के नाम से भी जाना जाता है और इसमें जो भी बुद्धिस्ट डाइटी हैं उनके मंडला सिंबल्स हैं वो दर्शाए जाते हैं। ये थी हमारी डिस्कशन, और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.